हमने कई लोगों से सुना है ना कि एनसीईआरटी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ही गीता मानो, इसको ही बाइबल मानो, अगर अच्छे नंबर लेके आने इसको तो घोट के पी जाओ। घोट के पी जाओ क्या होता है? ये एनसीईआरटी हमारी, ये पानी का ग्लास है, हमने क्या करा, इसको पूरा ऐसे डाला इसमें घोट के और इसको पी गए। ये होता है घोट के पी जाने का मतलब। अगर ऐसा करा ना तो बुक तो हाथ से जाएगी, पापा के लप्पड़ और पड़ेंगे। घोट के पी जाने का असली में प्रैक्टिकली मतलब क्या है वो आज हम इस वीडियो में समझने वाले हैं। This is Shobhit Nirwan. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपकी जो एनसीईआरटी है इसको आपको कैसे बेस्ट तरीके से पढ़ना है जिससे आप इसका बेस्ट आउटपुट निकाल पाओ। शायद काफी बच्चे होंगे जो नौवीं में पहली बार एनसीईआरटी को देख रहे होंगे, उनसे पहले इनकी जो स्कूल की टेक्स्ट बुक है वो लगती होंगी। एनसीईआरटी एक ऐसी चीज है जिसमें से आपका सारा पेपर बनेगा, इसके बाहर कुछ नहीं होगा। तो ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि इसको कैसे पढ़ना है, कैसे इसको दिमाग में रिटेन करना है और कैसे एग्जाम में अच्छे नंबर लेके आने हैं। क्योंकि चाहे नौवीं हो जाए, दसवीं हो जाए, ग्यारहवीं हो जाए, बारहवीं हो जाए, नीट का पेपर आपने सुना होगा, जो मेडिकल में बच्चे जा रहे होते हैं, एमबीबीएस में जा रहे होते हैं, डॉक्टर बन रहे होते हैं, उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट होती है एनसीईआरटी। जेई में अगर जो बच्चा जा रहा है आगे जाके आईआईटी में जाना है, केमिस्ट्री की सबसे इंपॉर्टेंट होती है एनसीईआरटी। तो अभी से अगर हम बेस बना के चले कि हमें पता है कैसे एनसीईआरटी को बेस्ट तरीके से पढ़ना है, तो आगे जाके हमें प्रॉब्लम नहीं होगी। टू द पॉइंट में बात करने वाला हूं, ज्यादा आपका टाइम वेस्ट करूंगा नहीं बाकी चैनल्स की तरह, तो इसलिए ध्यान से अच्छे से सुनते रहना है। शुरुआत करते हैं। देखो, दो टाइप के बच्चे होंगे आपकी क्लास में, ठीक है। 60% बच्चे होंगे जो इस तरह से एनसीईआरटी पढ़ेंगे, 35% बच्चे होंगे जो इस तरह से पढ़ेंगे। कैसे, मैं आपको बताता हूं। भैया उन्होंने एनसीईआरटी ली, कोरी कोरी नई नई एनसीईआरटी लेके आए, पहला पेज खोला, पहला पेज खोलते ही उनको दिखा, ओहो प्यारा सा चैप्टर साइंस का, chapter number one, matter in our surroundings, ठीक है जी आज ये चैप्टर पढ़ना है। तो उसने क्या करा, रीडिंग लाइन शुरू किया, look at our surroundings we see a large variety of things with different shape, size, structure, everything in this. इस तरह से रीड मारा, अगला रीड मारे, तीसरा पेज रीड मारा, चौथा पेज रीड मारा, पांचवा पेज रीड मारा, इस तरह से करके उसने सारी के सारा अपना चैप्टर रीड कर लिया। फिर आके क्लास में चौड़ दिखाई कि हाँ मेरी तो पूरी एनसीईआरटी कंप्लीट हो गई, मैं तो एनसीईआरटी का रीड मार लिया है। नॉवल नहीं है मेरी जान, ये ऐसे नहीं पढ़ना होता। 60% बच्चे जो होंगे आपकी क्लास में वो एनसीईआरटी को मात्र रीड करेंगे, उन्हें लगेगा उन्होंने रीड कर ली, बहुत बढ़िया बात है। अब एक दो महीने बाद वो चीजों को भूल जाएंगे, फिर उसके बाद क्या करेंगे, वापस से चैप्टर नंबर वन उठाएंगे और एनसीईआरटी का रीड करना शुरू करेंगे। तो ये सबसे बेकार तरीका है, ऐसा तो हमें बिल्कुल नहीं करना। अच्छा भैया ऐसा नहीं करना, मैंने एक और चीज सुनी है, हम क्या करेंगे ना भैया, रीड करते रहेंगे और साथ साथ में जो जो चीजें हमें इंपॉर्टेंट लगेगी उसको हम हाईलाइट करते रहेंगे। मैंने कहा बहुत बढ़िया, आप क्लास के टॉप 35% बच्चों में आ चुके हो। अगर आप जब एनसीईआरटी को रीड कर रहे हो उसमें कुछ भी आपको इंपॉर्टेंट लग रहा है उसको आप क्या कर रहे हो, ऐसे हाईलाइट कर रहे हो कि भाई हमने देखा कि आ, हमने शुरुआत वाला पैराग्राफ पढ़ना शुरू करा, as we look our surroundings we see a large variety of things with different shape, ठीक है ये तो ज्ञान दे दिया है। Everything in this universe is made up of material which scientist name matter, अच्छा ठीक है।
आ, ये बोला है कि यूनिवर्स में हर एक चीज जो है मटेरियल की बनी है जिसको साइंटिस्ट ने मैटर नाम दे दिया है, ठीक है। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट सी लाइन लगी, ठीक है। Air we breathe, food we eat, stones, cloud, star, ये सब चीजें जो है ये एवरीथिंग मैटर है। We can also see as we look around that all the uh, things mentioned above occupy space and have mass. In other words, they both have, they have both mass and volume. ठीक है जी, ये भी समझ गया मैं, ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं लग रहा है। आगे लाइन पर गए हम, ध्यान से सुनते रहना। Since early times, human beings have been trying to understand their surroundings. Early Indian philosopher, uh, classified matter in the form of five basic elements. The पांच तत्व, ठीक है, एयर, ठीक है, ज्ञान दे दिया है। According to them, everything living or non-living was made up of these five basic elements, ठीक है। Greek philosopher arrived, ठीक है। Modern day scientist have evolved two types of classification on their physical, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट सा लग रहा है कि मॉडर्न डे जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने मैटर की क्लासिफिकेशन दो टाइप की कर दी, एक फिजिकल प्रॉपर्टीज, एक उन्होंने बोला केमिकल, ठीक है। एक हो गया फिजिकल नेचर ऑफ मैटर, एक होता है केमिकल नेचर ऑफ मैटर। कोई भी मैटर है उसके दो, अ, होंगे, एक होगा स्टेट फिजिकल स्टेट, एक होगा उनका केमिकल नेचर हो सकता है, ठीक है जी। केमिकल नेचर में हो सकते हैं या फिर फिजिकल नेचर में हो सकते हैं। बिल्कुल बात समझ में आ गई, इस तरह से क्लासीफाई कर दिया। ये इंपॉर्टेंट लगा तो मैंने हाईलाइट कर दिया, बहुत बढ़िया। इन दिस चैप्टर हम सिर्फ फिजिकल प्रॉपर्टीज के बारे में बात करें, केमिकल प्रॉपर्टीज आगे वाले चैप्टर में होगा, ठीक है। फिजिकल नेचर में सबसे पहला पॉइंट आया, matter is made up of particles for long time two schools, ठीक है, इस तरह से ज्ञान दिया। One school believe that, uh, block of wood ये होता है, ठीक है। Let us perform an activity, ये हुआ हमें बोल दिया, ठीक है। इस तरह से इन्होंने एक्टिविटी करी। एक्टिविटी करने के बाद अगले पेज पे अगर हम आए तो इन्होंने बोल दिया this experiment showed that church fuse, इस तरह से हमने एक्सपेरिमेंट पूरी एक्टिविटी रीड कर ली। फिर उसके बाद हमें ये निष्कर्ष निकला जो इन्होंने पहली लाइन लिखी थी कि जो मैटर है वो पार्टिकल से बना होता है, ठीक है। ये मेरे को इंपॉर्टेंट लगा। इस तरह से अगर हम तीसरे पेज पे जाएंगे ना, तीसरे पेज में हमें लिखा होगा कि पार्टिकल्स जो है मैटर के कंटिन्यूअसली मूव होते हैं जिसकी वजह से वो काइनेटिक एनर्जी बनाते हैं। ये मेरे को इंपॉर्टेंट लगा। अच्छा, काइनेटिक एनर्जी होती है जिसकी वजह से पार्टिकल जो है कंटिन्यूअसली मूव करते हैं। टेम्परेचर जैसे जैसे राइज करता है वो और तेज भागना शुरू कर देते हैं, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं so we can say that the increase in temperature the kinetic energy of particle also increases. जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता है वैसे वैसे काइनेटिक एनर्जी जो है पार्टिकल की बढ़ती है। वही चीज बोली है, जैसे ही टेम्परेचर बढ़ेगा पार्टिकल तेज भागेंगे, मतलब कि काइनेटिक एनर्जी बढ़ रही होगी। काइनेटिक एनर्जी स्पीड पे डिपेंड करती है, वेलोसिटी पे डिपेंड करती है। तो भैया हमारी क्लास में 35% ऐसे बच्चे होंगे जो कि अच्छे से रीड भी करेंगे और हाईलाइट करते रहेंगे जो उनको इंपॉर्टेंट लगेगा। ये भी 2-3 महीने बाद चीजों को भूलना शुरू कर देंगे। जब ये 2-3 महीने बाद चीजों को भूलना शुरू कर देंगे तो वो क्या करेंगे भैया, कुछ नहीं, जो जो चीजें हाईलाइट होंगी उनको एक बार रीड मार लेंगे। आगे इस वाले पेज में हमने कुछ हाईलाइट कर रखा है, इसको हमने रीड मार लिया, आगे करके हम रीड करते रहेंगे। तो हम रीड करते रहेंगे तो हमें रिवीजन हो जाएगी हमारी।
सबसे बड़ा ब्लंडर। अब ध्यान से सुनना मेरी चीज जो मैं बोलना चाह रहा हूं। आपको क्या लगता है कि जो रिवीजन होती है, रिवीजन का मतलब क्या होता है? रिवीजन का मतलब कि हम जैसे ही किसी चीज को, ये मैं एक ग्राफ समझाता हूं आपको, मान लो हमने पहले दिन एक चीज को पढ़ा, तो पहले दिन अगर हमने उस चीज को पढ़ा तो हमारे माइंड में वो हंड्रेड परसेंट रहेगी, बिल्कुल बात सही है। तो पहले दिन हमने पढ़ा माइंड में हंड्रेड परसेंट रही, दूसरे दिन हम सो के उठे, हमने देखा वो माइंड में एट्टी परसेंट रह गई, कुछ चीजें हम उसमें से भूल गए। हम तीसरे दिन उठे, तीसरे दिन हमने देखा वो मात्र फिफ्टी परसेंट रह गई, बिल्कुल भैया सही बोल रहे हो। हमने चौथे दिन गए, पांचवा दिन गया, अगर हम एक हफ्ते की बात करें तो एक हफ्ते में अराउंड वो सिर्फ और सिर्फ थर्टी या ट्वेंटी परसेंट रह जाती है हमारे दिमाग में। तो हम ये देख रहे हैं कि समय के साथ साथ चीजों को हम भूलना शुरू कर देते हैं। तो जब हम समय के साथ साथ चीजों को भूलना शुरू कर देते हैं तो हम क्या करते हैं, उसका रिवीजन करते हैं कि भाई हमने सातवें दिन पे भूल गए तो हमने क्या करा, उठा के उसका रिवीजन करा जिससे कि वापस से इस ग्राफ को हम हंड्रेड परसेंट पे लेके आ जाएं। पर रिवीजन करने का सबसे बेकार तरीका होता है चीजों को वापस से रीड करना। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? रिवीजन करने का सबसे बेकार तरीका होता है चीजों को वापस से रीड करना। आप अगर वापस से चीजों को रीड कर रहे हो, वो वापस आप सात दिन बाद भूल जाओगे। रिवीजन करने का सबसे बेस्ट तरीका होता है चीजों को दिमाग में से रिट्रीव करना। नहीं आ रहा समझ में? समझाता हूं हम क्या करेंगे। अब मैं बताता हूं कि बचे हुए जो पांच परसेंट बच्चे हैं वो क्या करेंगे। देखो, साठ परसेंट बच्चे सिर्फ रीड करेंगे, साठ परसेंट बच्चे सिर्फ और सिर्फ रीड करेंगे, तीस परसेंट पैंतीस परसेंट बच्चे रीड और हाईलाइट करेंगे। तो साठ जमा पैंतीस, साठ और पैंतीस को अगर हम बैठ के ऐड करें तो ये बनता है पिचानवे परसेंट। बच्चे जो बच्चे पांच परसेंट हैं वो यहां पे कर रहे होंगे स्मार्ट वर्क। स्मार्ट वर्क क्या होता है वो मैं आपको समझाता हूं। देखो, जैसे ही हम चीजों को हाईलाइट कर रहे हैं, जैसे ही हम चीजों को अंडरलाइन कर रहे हैं, हमने क्या करा, हमने ये सोचा कि यार जब भी हम किसी पैराग्राफ को पढ़ रहे हैं इसमें से क्या क्वेश्चन बन सकता है। हम खुद टीचर बन रहे हैं। आपने सुना होगा और लोगों से कि अगर आप किसी चीज को अच्छे से पढ़ना चाहते हो, अच्छे से याद करना चाहते हो, तो ऐसे पढ़ो उसको जैसे आप किसी को पढ़ा रहे हो। क्लियर हो रही है मेरी बात? ऐसे पढ़ो जैसे आप किसी और को पढ़ा रहे हो। तो आप क्या करोगे, जब भी एनसीईआरटी रीड कर रहे हो, आपको जो भी इंपॉर्टेंट चीज लग रही है कोशिश करो उसका वहां पे हमने क्वेश्चन बना दिया कि जैसे यहां पे था type of classification of matter, एक हो गया फिजिकल, एक हो गया केमिकल। तो हमने क्या करा, हमने सोचा यार इसके ऊपर एक क्वेश्चन बन सकता है, शायद वो एग्जाम में आ सकता है। तो हमने क्या करा ना, ऊपर छत पे, छत पे खाली जगह होती है, पेंसिल से हम सारा काम करेंगे, जितनी गंदी हो सकती है बुक को गंदी करो, कोई फर्क नहीं पड़ता मेरी जान, बुक भरी भरी लगनी चाहिए, पापा खुश होंगे, मम्मी खुश होंगे, टीचर खुश होंगे कि यार बच्चा पढ़ रहा है। पर कोशिश करेंगे पेंसिल से करें, पेन से ज्यादा ना करें, जिससे कि हमने अगर अपने जूनियर को बाद में बुक दी तो उसको परेशानी ना हो। तो हमने क्या करा, पेंसिल से ही ऊपर क्वेश्चन बना दिया कि classification of matter, what are the classification of matter, what are two types of classification of matter. इस तरह से हमने एक क्वेश्चन बना दिया। जैसे कि अगले वाले पेज पे हम आए थे, यहां पे क्या, यहां पे ये बताओ क्या कि अगर हम if we increase the temperature, समझ रहे हो क्वेश्चन देखना, if we increase the temperature what will happen, happen to the kinetic energy of particle. हमने क्या पढ़ा अभी नीचे क्वेश्चन, हमने नीचे अभी लाइन क्या पढ़ी, जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है पार्टिकल तेज भागता है, तेज भागता है तो उसकी वेलोसिटी बढ़ती है, स्पीड बढ़ती है, इसकी वजह से क्या होता है उसकी काइनेटिक एनर्जी भी बढ़ती है। काइनेटिक एनर्जी जो होती है ना मेरी जान, उसका फॉर्मूला होता है, मैं आपको बता देता हूं, काइनेटिक एनर्जी जो होता है उसका फॉर्मूला होता है half M V square. V मतलब यहां पे होगी वेलोसिटी, वेलोसिटी या फिर हम कह सकते हैं स्पीड। तो जैसे ही यहां पे लिखा गया है टेम्परेचर जैसे ही बढ़ेगा तो पार्टिकल तेज भागेंगे, तेज भागेंगे तो उनकी स्पीड बढ़ेगी, जैसे ही स्पीड बढ़ेगी उसी की वजह से काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी। तो हमने क्वेश्चन अपने आप एक फ्रेम कर दिया, हमने कहा यार ये तो अच्छी सी लाइन लग रही है, पेपर में इस तरह से क्वेश्चन बन सकता है क्या कि अगर हम टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं तो काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, तो हमने ऐसा क्वेश्चन ऊपर फ्रेम कर दिया। ऐसे ही अगर हमें कहीं पे भी आगे कोई क्वेश्चन लग रहा है, हमने देखा यहां पे एक और क्वेश्चन हमने देखा कि, अ, intermixing of particle of two different type of matter is called diffusion. तो हमने ऊपर छत पे, छत पे जगह नहीं है, नीचे, अ, बॉटम में हमारे पेज पे जगह होती है, यहां पे हमने लिख दिया, क्वेश्चन बना दिया डिफाइंड डिफ्यूजन। तो मेरी बात समझ में आ रही है, फील आपको समझ में आ गई होगी कि पै-, जो 60% बच्चे हैं वो सिर्फ रीड मारेंगे, 35% बच्चे रीड और अंडरलाइन करेंगे, जो 5% बच्चे हैं टॉपर्स हर चीज अलग नहीं, कुछ चीज अलग नहीं करते, वो हर चीज को अलग तरीके से करते हैं, वो अलग तरीका मैं आपको बता रहा हूं। तो ये जो बच्चे में 5% बच्चे हैं जो आप हो, जो देख रहे हो इस वीडियो को, आप कैसे अच्छा स्कोर कर सकते हो, कैसे स्मार्ट वर्क कर सकते हो, वो मैंने बता दिया। आप अंडरलाइन के साथ साथ जो भी क्वेश्चन बन सकता है वो बना दोगे। भैया इसका फायदा क्या हुआ, हमने क्वेश्चन क्यों बनाए, अभी बताता हूं मेरी जान, देख फायदा क्या हुआ। जब हम, अब हम जब, मैं आपको एक चीज बताता हूं, एक सेकंड वेट करना, जिससे कि ऊपर यहाँ पे क्वेश्चन वो आ जाए जो मैंने अभी बनाया। हाँ, जब हम चीजों को अब रिवाइज करेंगे, मैंने आपको यहाँ पे क्या बताया कि अब आपको जैसे ही आप चीजों को भूलना शुरू करोगे तो आप रिवीजन करोगे। तो रिवीजन करने का बेस्ट तरीका होता है कि चीजों को दिमाग में से रिट्रीव करो। रिट्रीव का मतलब क्या होता है? रिट्रीव का मतलब होता है कि आपने जैसे ही एनसीईआरटी उठाई, आपने देखा, आप नीचे नहीं जाओगे, आप नीचे छुपा लोगे, ऐसे हाथ से छुपा लेते हैं ना नीचे को। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहला क्वेश्चन पढ़ेंगे, classification of matter. Classification of matter के दो टाइप्स, एक फिजिकल एक केमिकल, याद है। हमने क्या करा, हमने चीजों को दिमाग में से याद करना शुरू करा, खोदा दिमाग को कि क्या पढ़ा था मैंने, क्या पढ़ा था मैंने, पढ़ा था क्लासिफिकेशन ऑफ मैटर दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं फिजिकल, एक होते हैं केमिकल। हमने क्या करा, हम दूसरे पेज पे गए, इस पे कोई क्वेश्चन नहीं बनाया, ठीक है। तीसरे पेज पे गए, हमने एक क्वेश्चन बना रखा है, नीचे कुछ नहीं पढ़ेंगे हम, आंसर नहीं पढ़ेंगे, अपने आप दिमाग में से सोचेंगे, रिट्रीव करेंगे दिमाग में से। जब हम चीजों को दिमाग में से खोद के निकालते हैं ना, तब वो ज्यादा दिनों तक याद रहती है। तब ये जो कर्व है ना, ये 7 दिन तक नहीं, ये 1 महीना, 2 महीना, 4 महीने तक रहेगा। तो हमने क्या करा, रिवीजन के टाइम पे सिर्फ ऊपर वाले क्वेश्चंस पढ़ेंगे, जहां जहां पे क्वेश्चंस लिखे हैं हम क्वेश्चन को पढ़ेंगे, फिर हम सोचेंगे हमने क्या पढ़ा था एक महीने पहले, क्या पढ़ा था एक महीने पहले। यार टेम्परेचर बढ़ता है ना, टेम्परेचर बढ़ता है तो स्पीड बढ़ती है, तेज भागता है पार्टिकल, तेज भागता है तो काइनेटिक एनर्जी स्पीड पे डिपेंड करती है, तो मतलब काइनेटिक एनर्जी भी बढ़ेगी। तो इससे क्या हुआ, हमने दिमाग में से चीजों को रिट्रीव करा।
ये होता है बेस्ट तरीका। ये होते हैं वो पांच परसेंट बच्चे जो आप देखोगे क्लास में धीरे धीरे 9th में अच्छे नंबर लाएंगे, 10th में अच्छे नंबर लाएंगे और उनका अच्छा स्कोर आएगा। ये है वो पांच परसेंट बच्चे और ये आप भी बन सकते हो। मात्र एक चीज जो मैंने आपको बताई है वो यहां पे आपको फॉलो करनी होगी। समझ में आ गई मेरी बात? इस तरह से मैं एनसीईआरटी पढ़ लिया। ये हो गया पहला स्टेप। ये मैंने आपको बता दिया एनसीईआरटी रीड करने का तरीका। एक चीज और बताता हूं मैं आपको। देखो, जब भी आप किसी चैप्टर को शुरू कर रहे हो, आप किसी चैप्टर को स्टार्ट कर रहे हो, तो डायरेक्टली जंप मत करना एनसीईआरटी पे। क्यों मैं आपको ये बोल रहा हूं? क्योंकि जो एनसीईआरटी हमारी लिखी हुई है ना, ये काफी क्लस्टर लिखी हुई है, अलग-अलग चीजें कहीं पे घुसेड़ दी उन्होंने, कई वर्ड्स आपको समझ नहीं आएंगे, कई लाइन आपको समझ में नहीं आएगी। तो सबसे बेस्ट तरीका है आपको क्या करना है, जब भी आपका मन करे कोई चैप्टर स्टार्ट करने का, आप गए यूट्यूब पे, आप जाने के बाद कोई भी पहला स्टेप होगा, कोई भी वन शॉट वीडियो देख लो। वन शॉट मतलब कि उस चैप्टर को किसी ने एक डेढ़ घंटे में पढ़ा रखा होगा, काफी टीचर्स हैं बहुत सारे अच्छे हैं, जिससे भी आपको अच्छा लगे, आप एक घंटे में चालीस मिनट में उस चैप्टर को एक बार ऊपर से पूरा का पूरा सुन लो। जब आप चैप्टर को सुन लोगे, आप एक बार देख लोगे कि चैप्टर में क्या है, अब आप क्या करोगे, अब आप एनसीईआरटी में जाओगे, एनसीईआरटी को रीड करोगे, रीड करने के बाद उसमें जो जो चीजें होंगी उसको अंडरलाइन करोगे, अंडरलाइन करने के साथ साथ उसमें क्वेश्चंस को फ्रेम करोगे ऊपर छत पे। अब आता है तीसरा काम। तीसरा काम होता है हमारा एनसीईआरटी की जो एक्सरसाइजेज हैं, एग्जाम्पल्स। आप देखोगे बीच बीच में एग्जाम्पल्स होते हैं एनसीईआरटी में। यहाँ पे आप देखोगे कि जैसे एक्टिविटी हो गई, ये ना क्वेश्चंस है, ये ये क्वेश्चंस है, ये बीच के जो क्वेश्चंस हैं एनसीईआरटी के, ये इंपॉर्टेंट है। और लास्ट में आप देखोगे एनसीईआरटी में कि एक एक्सरसाइज आती है, वो एक्सरसाइज इंपॉर्टेंट है, ये है एक्सरसाइज। तो आपका काम क्या होगा, तीसरा काम आपका ये होगा कि आपको जितने भी एग्जाम्पल्स या फिर बीच में इनटेक्स्ट क्वेश्चंस उन्हें हम कहते हैं, इनटेक्स्ट क्वेश्चंस आपको करने हैं, और साथ में प्लस आपको क्या करना है, जो बैक एक्सरसाइज है वो करनी है, अपने आप सॉल्व करके देखना, कहीं से हेल्प नहीं लेनी हमें। पहले हम अपने आप सॉल्व करके देखेंगे, अपने आप आंसर निकालने की कोशिश करेंगे। नहीं होएगा, एक बार नहीं हुआ, दो बार नहीं हुआ, फिर हम क्या करेंगे, हम सिंपल से जाके गूगल पे जाएंगे, गूगल पे जाके आंसर देख लेंगे, ठीक है, फिर उसको याद कर लेंगे। ये होता है एनसीईआरटी पढ़ने का बेस्ट तरीका, ठीक है। एक गोल्डन टिप दूं, क्या है गोल्डन टिप बताऊं, अगर आपके पास टाइम हो तो मैं आपको बता देता हूं, सुनते रहना। ये जो इलेवन ट्वेल्थ वाला चैनल है ना हमारा, इसमें हमने अभी मेडिकल का जो टॉपर है, क्योंकि मेडिकल में ना, मेडिकल फील्ड में एनसीईआरटी बहुत महत्वपूर्ण रहती है, तो जो मेडिकल के टॉपर थे 175 रैंक आई थी उनकी, 18 लाख बच्चे बैठते हैं नीट में, उनमें से उनकी 175 रैंक आई थी, 18 लाख में से 175, बहुत बड़ी बात है। उनका हमने इंटरव्यू लिया था, उन्होंने मेरे को एक चीज बताई थी जिसे वो कहते हैं फाइव ट्वेंटी परसेंट नोटबुक या कुछ ऐसे कहते हैं। मैं आपको फील समझा देता हूँ। उन्होंने बोला जब भी हम एनसीईआरटी रीड करते हैं, या फिर आप कुछ क्वेश्चन बैंक्स लोगे, या फिर आप कुछ सैंपल पेपर लोगे, या फिर आप कोई रिफ्रेशर बुक लोगे, कोई भी चीज आप ले रहे हो, ठीक है, ज्यादा मत लेना, मेन तो आपकी एनसीईआरटी है, नहीं समझ में आए तो कोई रिफ्रेशर वगैरह ले सकते हो। जब भी आप इनको रीड करोगे तो कुछ ऐसे क्वेश्चंस होंगे, कुछ ऐसे फॉर्मूलाज होंगे, कुछ ऐसी टर्म्स होंगी जो आप एक बार पढ़ने के बाद, दो बार पढ़ने के बाद आपके बार बार दिमाग में से उतर रही होंगी। आप टेस्ट में बैठे हो, आप देख रहे हो बार बार यही क्वेश्चन गलत होता है, तो आपने क्या करा ना, एक दस रुपए की नोटबुक ले ली, ठीक है, एक दस रुपए की आपने नोटबुक ले ली, उसमें उस टर्म को, उस क्वेश्चन को या फिर उस फॉर्मूले को लिख दिया कि भाई ये फॉर्मूला मेरे को याद नहीं रहता, कोई और है वो मैंने को याद नहीं रहता, कोई क्वेश्चन है ये मेरे से बार बार गलत होता है, इसका ये कॉन्सेप्ट है, ये फॉर्मूला हमेशा मैं भूल जाता हूँ। इस तरह से आपने क्या करा, वो दस रुपए की नोटबुक बना ली, ये आपकी एक गोल्डन नोटबुक बन गई। अब जब भी आपके एग्जाम्स आ रहे होंगे ना, जब भी आपके यूटी होंगे, टेस्ट होंगे, तब आपने क्या करा, इस गोल्डन नोटबुक को एक बार उठा के पढ़ लिया, जिससे कि अगर एग्जाम में यही में से कोई क्वेश्चन आए तो मैं अब मैं गलत ना करूं। ये बहुत इंपॉर्टेंट टिप थी जो उन्होंने दी थी टॉपर भैया ने। तो आप ये सारी चीजें फॉलो कर सकते हो। मैंने आपको सार बता दिया कि एनसीईआरटी कैसे रीड करनी है, ठीक है। नहीं समझ में आए एक बार वापस से रिपीट करके 1.5x 2x पे आप वीडियो देख सकते हो, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये आपका चैनल है प्यारा सा नौवीं का, है ना, आप इसके मेंबर बन जाओ फैमिली के आके। इस पर बस थोड़ा सा सब्सक्राइब करना होता है, घंटी दबा देनी होती है। जैसे ही हम नई वीडियो लाएंगे आपकी दिल की घंटी बज जाएगी और आपको पता चल जाएगा कि भैया नई वीडियो ला चुके हैं। ये पहली वीडियो हमने डाल दी है, ये भी आप देख सकते हो। तब तक के लिए वही पढ़ना है, फोड़ना है, कहर मचा देना है, आग लगा देनी है। आई होप आपको बहुत सारी चीजें समझ में आई होगी। कुछ और चीजें मेरी तरफ से चाहिए हो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख देना, मैं लेके आ जाऊंगा। बाय, टेक केयर, मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय, जाओ पढ़ लो, पढ़ लो, बाय बाय।